नमश्कार महुप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है चले बढ़ते हैं सुर्खियों की ओर मामले में सजा यफ्ता लालु यादव को जोरांदा कोशागार मामले में CBI कोट ने सजा सुना दी है बतादे कि जोरांदा कोशागार मामले में 149.35 करोड रुपई की अवैध निकासी का मामला सामने आया था जुसमें 99 लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया था जुसमें से 38 ऐसे लोग है जुन्हें कोट ने 21 फरवरी की तारीख तैगी थी ऐसे में आज लालो यादव को सजा सुनाई गई है फैतीस लोग अभियुक्तों को 3-3 साल की सजा मिली है लालो यादव को 60 लाग का जर्माना भी देना होगा साथ ही उन्हें 5 साल की सजा भी सुनाई गई है लालो यादव की वकील ने बताया है कि लालो यादव आधी सजा काट चुके है इसलिए बेल के लिए अपील की जाएगी जनता दर्बार में सीम नितीश ने सुनी फर्यादियों की फर्याद कोरोना के मामले में कमी आने के साथ ही तीसरी लहर के बाद आज मुख्यमंत्रिन नितीश कुमार के दूसरे जनता दर्बार का आयोजन करवाया गया जिसमें सीयम नितीश ने दूर दराज से आई सभी फर्यादियों की फर्याद सुनी इसके साथ ही किसी ने रास्ते की समस्या तो किसी ने जमीन पर बिनानुमती के सड़क निर्मान की शिकायत भी की बिहार में अब बन रहा है कम्यूनिटी वाक्सिनेशन को लेकर खास प्लान बिहार में कोरोना के मामलों में आ रही गिरावट के बीच कम्यूनिटी ट्रांसमिशन को लेकर खास प्लान बनाया जा रहा है बिहार में गरम तो वही रात में दिख रहा ही है ठंद बिहार में पच्छवा हवा चलने की कारण मौसम का मिज्यास बदला बदला नजर आ रहा है आलम कुछ यू है कि दिन में तपश बढ़ रही है तो वही रात ठंद से दुपकी हुई नजर आ रही है तापमान में वरधी होने की कारण दिन में लोगों को गर्मी का एहसास हो रहा है पिश्चर 24 घंटे की ही बात करें तो राजधानी पटना के नियुनतम तापमान में सामाने से 2 डिग्री की वरधी देखने को मिली जिसके तहती यहां का नियुनतम तापमान 14.6 डिग्री सेलसियस दर्श किया गया वहीं दूसरी तरफ सीता बढ़ी में 9.6 डिग्री सेलसियस नियुनतम तापमान दर्श किया गया 28.8 डिग्री सेलसियस के साथ बकसर प्रदेश का सबसे गर्म स्थान रहा पटना के अधिक्तम तापमान में सामाने से एक डिग्री की गिरावट भी दर्श की गई है यहां का अधिक्तम तापमान 26.6 डिग्री सेल्सियस दर्श किया गया था मौसम विग्यानी की माने तो प्रदेश में पच्छवा हवा की गती आठ से 10 किलोमेटर प्रती घंटे की है अगले चार दिनों तक मौसम शिष्क बने रहने के साथ आसमान साफ रहेगा बकसर आरा पटना नाशनल हाईवे के निर्मान में आएगी तेजी बकसर आरा पटना फोर्लेन निर्मान में अधिकरहित जमीन के 48 करों रुपे मौावजे की राशी भू अरचन अधिकारी ने सिविल कोट आरा में जमा करने की जानकारी दे दी है उचनले के फोर्लेन निर्मान में होने बाले विलम्ब को लेकर संग्यान के लिए और बाद में अब ये फैसला लिया गया है साथ ही अब बकसर आरा पटना फोर्लेन का निर्मान भोजबुर जिले में भूमी अधिकरहन का पेऊच भी फस्ता हुआ नजर आ रहा है निर्मान शुरू होने के पांट साल बाद जुले के हिसे में फोर लेन का हिसा पूरा नहीं हो सका भोजपुर जुले के हिसे में पढ़ने वाले 55 मौजा में रएत मुआफ़ा नहीं मिले के कारण इसमें रोड़े अठकाते रहे हैं आदेश जारी करने के बावजूद बिहार के इतने गाउं में अब तक नहीं शुरू हुआ जमीन सर्वे बिहार में कुछ दुनों पहले ही जमीन सर्वे से सम्धेत आदेश बिहार सरकार की तरफ से जारी किया गया था लेकिन अफसोस राज्य के 51 सो गाउं में अब तक जमीन सर्वे का काम शिरू ही नहीं हुआ है जमीन का सर्वे और चकबंदी को लेकर राज्य सरकार भले ही जल्दी में है लेकिन कर्मियों को इसकी चिंता नहीं है सरकार ने पहले चरण के 20 जलो में काम पूरा किये बिना दूसरे चरण के 18 जलो में काम शिरू करने की घोशना कर दी है नतीजा ही रहा कि दूसरे चरण के लिए अब तक शिवर का गठन भी नहीं हुआ है इतना ही नहीं समस्या इस बात की भी है कि राजस्त विभाग ने इसी बीच चक्षबंदी की तयारी शुरू कर दी है इसको तक्नीकी पहलू को लेकर के ही विभाग ने आई आई टी रुड़की को पत्र भी भेज दिया है राजू के पहले चुरणवाले 20 जलो में जमीन सर्वे कारे में देरी कासर दूस्टे चुरणबी के 18 जलो पर पढ़ने लगा है बिहार में बीचे 10 साल में 100 गुना बढ़ा साइबर अपराध बिहार में साइबर अपराधियों का आतम का बढ़ता जा रहा है जैसे जैसे समय के साथ हमारी टेकनोलोजी विक्सित हो रही है वैसे वैसे अपराधियों कि अपराध का तरीका भी हाई टेक होता जा रहा है बीते दस साल की रिकॉर्ड को देख कर आप भी यही कहेंगे आलम कुछ यू है कि पुरे बिहार में 2011 में साइबर अपराध का सिर्फ एक मामला दर्श हुआ था जिनकी संख्या 2020 में बढ़कर 99 में हो गई बीच के वर्षों पर नजर डाले तो इनकी संख्या प्रतिवर्ष 300 से ज्यादा हो गई थी मही 2011 से 2022 तक पर नजर डाले तो अब तक 2026 मामले दर्श किया जा चुके हैं इनमें 1095 मामलों का नश्पादन या डिस्पोजल कर दिया गया है जबकि 73 मामले पेंडिंग है और उनकी जाँच अभी चल रही है आईसे अधिक संपत्ती होने के कारण फसके खनेज अधिकारी बिहार में लगातार आईसे अधिक संपत्ती वाले भ्रष्ट अधिकारियों की जानकारी एक के बादेक निकल करके सामने आ रही है इसी बीच एक बार फिर से बड़े अधिकारियों का नाम अब सामने आने लगा है ताजा मामला पटना के खनज विकास पदाधिकारी सुरेंद प्रसाद सनहा का है उन्हें के ठेकानों पर कारवाई करने के लिए आज सुबह सुबह टीम पहुँची थी साल 2006 में बिहार में लोग सेवक के रूपे काररत सुरेंद प्रसाद सनहा पर आरोप लगाये गया है कि उन्होंने आई से लगभग 68.32 प्रतिशत अधिक संपत्ती अरजित की है जो लगभग 89.88.000 रुपे है जो कि उन्हें बालू के अवेध उत्खनन परिवहन और भंडारन और गयर कानूनी व्यापार के माध्यम से अरजित की गई है हाला के उनके खिलाफ इसकी शिकायत पहले ही दर्श कर ली गई थी जिसके तहती कोट के आदेश पर बीते 17 तारीक को ध्रश्ट्रा चार्ने रोधक अधिरियम के तहत मामला दर्श किया गया था आज उनके तीन ठेकानों पर कारवाई की का काम किया जा रहा है पटना हाई कोट में आज से शुरू हुई फिजिकल सुनवाई कोरोना की तीसरी लहर अब सामाने होती हुई नजर आ रही है राजसरकार ने इसको लेकर पहले ही सारी तहरे की पावंदियों को हटा दिया है और अब पटना हाई कोट में भी जो भी पावंदिया लागू की गई थी उसको भी वापस लेडिया गया है जुसके बाद ही अब सुमबार यानि की आज से आमने सामने सुनवाई की प्रक्रियाद देखने को मिले अर्टालीस दिन बाद फिजिकल कोट यानि केसो पर आमने सामने की सुनवाई शुरू हुई यानि की आज से गुरवार तक फिजिकल वही एक दिन यानि की शुकरवार को वर्चुल माध्यम से सुनवाई होगी हलाकि ध्यान देने वाली बात ये है कि हाई कोट में सुनवाई के दौरान कोरोना गाइडलाइन का सक्सी से पालन किया जाएगा अड़ोकेट असोसियेशन अध्यक्ष योगेश चंद्रवर्मा के मताबिक पिछले दिनों पटना हाई कोट समनव्य समी थी और हाई कोट पριसाशन के बीच में महत्वपूर्ण बेठक में ये निर्डर लिया जा चुका है विहार में करीब इतने पुलिस कर्मियों पर विभाग एक कारभाई लंबुत बिहार पुलिस महकमे में 1000 से ज़्यादा पुलिस कर्मियों पर मामले बिहार में लंबित बड़े हैं कामलों की वज़े से पुलीस कर्मियों के प्रमोशन में बाधा पहुंचती है, जाच के उपरांथ ही तै हो पाएगा कि पुलिस कर्मिय निर्दोश है या दोशी है, दोशी पर कड़ी से कड़ी सजा होगी, बिहार में भी आया हिजाब विवाद, हिजाब को लेकर करनाटक से जो विवाद शिड हुआ था, उसकी जाच बिहार में भी आ गई है, हाल ही में बिहार को लेकर एक नया विवाद भी देखने को मिला, नेता प्रतिपक्ष तैजस्वी आदव के ओफिस वाले ट्विचर हैंडल से एक वीडियो को रीट्वीट किया गया, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि एक लड़की जो बेगु सराय के मनसूर चक्स्तित यूको वांक की शाखा में पैसे का लें दिन करने पहुची थी, वहां बैंक कर्भियों ने हिजाब का हवाला देते वे उसे ट्रांसक्षन से रोक दिया था, नेता प्रतिपक्ष तैजस्वी आदव के ओफिस वाले ट्विटर हैंडल से इस वीडियो को रीट्वीट किया गया और मुक्यमंत्री नितीश कुमार से सवाल पूछा गया कि आप कुर्सी की खातिर क्या करवा रहे हैं बिहार विधान सभा अधियक्ष के साथ हुए दुर्वयभार पर ज्यवाब तलब ये नोटिस लखी सराई DSP रंजन कुमार और दो थाना प्रभारी दिलिप कुमार और संजे कुमार सिंग के खिलाफ है इस बावत सोंबार को तीन बजे विधान सभा में महत्वपूर्ण बैठेक भी बुलाई गए थी इसमें विधान सभा के साच्व नेमोखे साच्व आमिर सुभानी और डीजीप एकल और डीजीप इसके सिंगल को भी बुलाये था इन्हें सम्मधित पतादिकारियों के जवाब के साथ पेश होने का अंदर देश दिया गया था लालोयादफ पर बनेगी फिल्म बिहार की राजरीती के मशहूर नावों में शिमार लालोयादफ पर जल्द ही फिल्म का निर्मान होने वाला है इसको लेकर मशहूर फिल्म और टीवी अभिनेता राव रनविजे 21 फरवरी को चकाई आने वाले थे इसके बाद खबर यही है कि वो समलतला के लिए प्रस्थान करेंगे आपको बता दे कि मिरे शुमला कहे जाने वाले समलतला की वादियों में घुमने के बाद वो वापस मुंबई चले जाएंगे क्योंकि राव रनविजे ही लालुयादव के जीवन पर आधारित फिल्म लाल्टेन में काम करने वाले हैं जो लालुयादव के खास मित्रु का रोल अदा करने वाले हैं ग्यात हो अभिनेता राओ रनविजे बीते आठ वर्षों से मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में एक अभिनेता के रूप में काफी सारी धार रवाइक, आड़ फिल्मों और शॉर्ट फिल्म में काम कर चुके हैं ICC T20 टीम रांकिंग में टॉप पर पहुचा भारत वेस्ट इंडीस की खिलाफ तीन माचों की सीरीज में तीन शुनिस से बीते दिन क्लीन स्वीप करने के बाद भारती क्रुकेट टीम ICC की ताज़ा T20 टीम रांकिंग में टॉप पर पहुच गई है क्या थोबीते दिन इडिन गार्डन में हुए तीसरे माच में भारत ने वेस्ट इंडीस को 17 रंस से हरा कर लेटेस T20 टीम रांकिंग में नंबर वन का स्थान हासिल कर लिया है इंडिया ने इंग्लाइन को पचार कर T20 रांकिंग में अपनी बाद शाहत काइम की है भारत के अब तक 200 उनहांतर रेटिंग हो गई है जबकि इंग्लाइन के भी इतने ही है लेकिन भारत के पास इंग्लाइन से ज्यादा पॉइंट्स है भारत में कोरोना के मामलों में देश में कोरोना की रफ्तार एक बार फिर से घरती जा रही है देश में पिछले 24 गंटे में 16,051 ने कोरोना के सामने आये है और 206 संक्रमितों की जान चली गए जब केस से एक दिन पहले कोरोना के 19,968 ने मामले आये थे और 673 लोगों की जान जा चुकी थी अच्छी बात यह है कि पिछले 24 गंटे में 37,901 लोग कोरोना से ठीक भी हुए है यानि कि 22,000 अक्टिव केस कम हो गया कोरोना महवारी की शिर्वात से लेकर अब तक कुल 4,28,38,524 लोग संक्रमित हुए है इन में से 5,12,000 लोग की जान जा चुकी है अब तक 4,21,24,000 लोग ठीक भी हुए देश में कोरोना अक्टिव केस की संख्या 3,00,000 से कम है कुल 2,21,31 लोग अभी भी कोरोना वारिस से संक्रमित है जिनका इलाज चल रहा है कर हमारे दोरा पूछे गया सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपको बहुत बहुत हनिवाद आप में से जिन्यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है कविता कुमारी, रावजेश भाई, नुन्यु कुमार, उमा शंकर जैसवाल, संजे कुमार, समर राज, विशाल कुमार जैसवाल, शंकर मुख्या, रोशन यादव, निकिता कुमारी आप इसे तर हमारे सवालों का जवाब देते रहें, हर दिन वीडियो केंट में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे और बेल आइकों दोवाना ना भूले, धन्यवाद